मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए। आपको पता है ये फोर्थ वीक की वर्कशीट शुरू हो गई है। इसमें आपकी पांच वर्कशीट्स हैं, जिसमें से दो हम कर चुके हैं, आज हम तीसरी करने जा रहे हैं, है ना। अ, क्योंकि इस बार सेकंड सैटरडे है तो आपकी सेकंड सैटरडे को worksheet नहीं आती है, इसलिए इस वीक में आपकी पांच वर्कशीट्स आई हैं। तो आज आपकी रीडिंग कैंपेन में इंग्लिश की worksheet आई है, तो आपके सिक्स, सेवन एंड एट तीनों क्लास के स्टूडेंट्स, चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो चाहे वो हिंदी मीडियम, इसी worksheet को कंप्लीट करेंगे। तो अब आप आज की डेट डाल दीजिए, अपनी क्लास लिख लीजिए, जो भी आपकी क्लास है, अपना नाम लिखिए, अपने टीचर का नाम लिखिए। चलिए इसे हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। आज की जो हमारी कहानी है वो the hunter and the pigeons. Hunter कहते हैं बेटा शिकारी को और पीजन आप सब जानते हैं कहते हैं कबूतर को, ठीक है। अब यहाँ लिखा है an interesting story from the Panchatantra, है ना, ये आपकी पंचतंत्रा की एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रीडिंग इंस्ट्रक्शन फॉर स्टूडेंट, यहाँ पे कुछ आपके लिए इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आपको वो फॉलो करना है। जैसे कि let's your voice reflect the tone of the story और अ पर्सनालिटीज ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, यानी कि जो आपकी बोलने का अंदाज़ है, है ना, वो आप उसी तरह से बोलने की कोशिश करेंगे जिस तरह से इस स्टोरी के कैरेक्टर्स बोल रहे हैं, है ना, उनके हाव भाव की तरह बोलने की कोशिश करेंगे। आप इसको बिल्कुल एक रीडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ेंगे, ऐसे पढ़ेंगे जैसे कि यहाँ पे कुछ आपस में बातचीत हो रही है, ठीक है। आगे क्या लिखा है, डोंट रीड टू फास्ट, इसको बहुत स्पीड में नहीं पढ़ना है कि आप पढ़ते चले जा रहे हैं स्पीड में, मतलब समझ में ही नहीं आ रहा, है ना। Vary your pace so you can pause for emphasizes. अब आपको क्या करना है, जहाँ पे भी आपको डॉट कॉमा इस तरह की चीज़ें दी जाती हैं उस जगह पे आपको क्या करना है, रुकना है। एम्फेसाइज, जहाँ पे जोर दिया जा रहा है वहाँ पे जोर देने के लिए आपको रुक के जोर देना है, है ना। जब हम कोई बात करते हैं, आपने पता है, हम आपको पता होगा कि हम लोग का बोलने का, बात करने का एक अंदाज़ होता है, है ना। कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे फ्लो में पढ़ना है, कहाँ पे थोड़ी देर रुकना है, कहाँ पे सांस तोड़नी है, ये चीज़ें रीडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। उससे हमें सेंटेंस क्लियर होता है, है ना। जैसे मैं कहूँ रोको, ये एक एग्जाम्पल है, बहुत, बहुत फाइ मतलब हर जगह ये बोला जाता है क्या, रोको मत जाने दो, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है, रोको मत जाने दो, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ लिख दूँ रोको, यहाँ कॉमा लगा दूँ तो क्या होगा, रोको मत जाने दो, है ना, यानी इसे रोक लो, इसे जाने मत देना, ठीक। लेकिन अगर मैं ये कॉमा यहाँ से रब कर दूँ ये देखिए, अब मैं ये कॉमा यहाँ से रब कर दूँ, यहाँ लगा दूँ, रोको मत, जाने दो। तो देखिए पूरा मतलब चेंज हो गया कि भैया उसे रोको मत, उसे जाने दो, उसका काम खत्म हो गया है। तो इनसे क्या है कि हमें कहाँ रुकना है, कहाँ पे फ्लो में पढ़ना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रीडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है a flock of pigeon, flock कहते हैं झुंड को, ग्रुप को, है ना। पीजन्स का एक group lived on a huge banyan tree, बहुत बड़े से बनियान ट्री पे एक कबूतरों का झुंड ग्रोह रहा करता था। वन डे, एक दिन, the pigeons were flying in search for food, यानी कि एक दिन की बात है, पीजन्स यानी कबूतर जो है खाने की तलाश में उड़ रहे थे इधर उधर। दे सॉ, उन्होंने देखा प्लेंटी ऑफ ग्रेन्स, यानी काफ़ी मात्रा में ग्रेन्स पड़े हुए हैं, वहाँ पे दाने पड़े हुए हैं, स्क्रेट ऑन द ग्राउंड, ज़मीन के ऊपर बिखरे हुए हैं। All of them came down to eat the grains. अब वहाँ पे जो जितने भी उड़ रहे थे उन सबको दिखा, वो सब आके बैठ गए और उसको खाने लगे, है ना। सून, जल्द ही, they realised that they were catch in the trap which the hunter had laid. अब बोलते हैं उनको जल्द ही इस बात का एहसास हो गया कि वो पकड़ लिए गए हैं, किसमें, जाल में फंस चुके हैं। कौन सा जाल? जो हंटर यानी शिकारी ने किस क्या किया था, बिछाया था उनके लिए, है ना। तो उनको इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया, जैसे ही वो देखे यहाँ खा रहे हैं, उसके बाद वो क्या हुआ, पकड़ लिए गए। उनको इस चीज़ का अंदाज़ा हो चुका कि भाई मुझे जो है क्या कर लिया गया है, पकड़ लिया गया है। किसके द्वारा? शिकारियों के द्वारा। The pigeons were very sad. अब उसमें जो पीजन्स थे, जो कबूतर थे, वो बहुत उदास हो गए, है ना। The leader of the pigeons asked them not to lose hope, यानी कि अब उनका जो लीडर था, जो उनका हेड था, उसने क्या कहा कि भाई तुम अपनी आशा को मत खो, है ना, अपने होप को लॉस मत करो, ठीक है। आ, उम्मीद बहुत बड़ी चीज़ है, इंसान के अंदर उम्मीद होती है तभी वो जी सकता है। अगर वो होपलेस हो जाएगा, अगर वो निराश हो जाएगा, तो वो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा, है ना। यानी उसने सबसे पहले उन लोगों को हिम्मत बढ़ाई। उसके बाद उसने कहा, he said that if all of them made a joint effort, यानी कि अगर हम सब मिलकर, है ना, मिलकर, जॉइंट माने इकट्ठा, एफर्ट माने कोशिश करें, they would be able to fly away with the trap. तो यानी कि अगर हम सब एक साथ मिलकर कोशिश करेंगे तो हम लोग ट्रैप को यानी जाल को उड़ा के अपने साथ ले जा सकते हैं।
All the pigeons tried in unison and the finally flew away along with the trap. ठीक है, अब क्या हुआ, उन सबने मिलकर काफ़ी देर तक कोशिश करी, ट्राई करते रहे, उसके बाद आखिरकार वो सब उड़ गए, है ना। ये फ्यू भी उसकी उसकी फ्लाई की ही फॉर्म है, ठीक है। उड़ गए ट्रैप के साथ, यानी कि जाल के साथ ही वो उड़ के चले गए, जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं। The hunter could do nothing but repent. ठीक है, अब क्या हुआ, जो अब हंटर था वो देखता रह गया, वो कुछ कर ही नहीं पाया भाई, वो तो पिंजरे जाल समेत उड़ के चले गए। After flying for a long time, जब वो लंबे समय तक उड़ते रहे, they reached a place where an old friend of the leader pigeon a rat lived. उड़ते उड़ते वो उस जगह पहुँच गए जहाँ पे जो इनका लीडर पिजन था उसका एक पुराना दोस्त रहता था, और उस वो पुराना दोस्त कौन था, रैट था, चूहा था। ठीक है, the leader required the rat to help them. अब जो उनका लीडर था उसने रैट से रिक्वेस्ट की कि भाई आप मेरी मदद कीजिए, आप हम सबकी मदद कीजिए। ही एग्रीड, वो राज़ी हो गया। And called some some other rats, और उसने कुछ और चूहों को भी बुला लिया अपनी मदद के लिए। All the rats work on the trap, यानी कि अब सारे चूहे जो हैं जाल के ऊपर काम करने में लग गए। क्या काम करने में? जाल के जो तार हैं उनको कुतरने में, है ना। And were able to cut it, set the pigeons free, है ना। और उन्होंने क्या करा, बड़ी काफ़ी लंबी मेहनत के बाद उन्होंने उस धागे को, जो जाल के धागे थे उनको क्या करा, काट लिया और उन सबको क्या कर दिया, फ्री कर दिया, यानी आज़ाद कर दिया। अब वो उड़ सकते हैं, है ना। तो देखिए आपने देखा ना कि किस तरह से ये एक तरह से आपको ये बताया गया है कि मिलकर काम करने में, एक दूसरे की सहायता करने में, बड़ों की बात मानने में हमेशा हमारा फ़ायदा होता है, है ना। अगर हम, अगर देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है, अगर वो अपने बड़े पीजन की बात नहीं मानते तो वो कभी फ्री नहीं हो पाते। सबसे पहले उन्होंने वहाँ अपने बड़े की बात मानी, है ना। उसके बाद क्या हुआ, फिर उन्होंने ग्रुप वर्क किया, मिलकर काम किया, एक साथ मिलकर उड़े, है ना, ग्रुप वर्क किया उन्होंने। उसके बाद क्या हुआ, जब वो मिलकर उड़े तो अब भाई पहले उन्होंने रेट की कोई ना कोई मदद की होगी, तभी तो रेट ने उनकी आज मदद की, है ना। तो इसका क्या अर्थ हुआ कि हमें दूसरों का सपोर्ट करना चाहिए, जब किसी को ज़रूरत हो हमारी तो हमें फ़ौरन उसकी मदद करनी चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी स्टोरी है और इस स्टोरी से हमें बहुत अच्छी मॉरल भी मिलती है, यानी कि शिक्षा भी बहुत अच्छी मिलती है। अब यहाँ देखिए लिखा है सजेस्टेड एक्टिविटीज़। अब यहाँ कुछ एक्टिविटीज़ दी गई हैं, उनको हम लोग कर लेते हैं। यहाँ देखिए क्या लिखा है, how many characters are there in the story, name them. इस स्टोरी में कितने कैरेक्टर हैं, सबके नाम लिखिए। तो हमें पता है इस स्टोरी में तीन कैरेक्टर्स हैं। नंबर वन कौन है, पीजन। नंबर टू कौन है, रैट। नंबर थ्री कौन है आपके, हंटर, शिकारी, है ना। मेन तीन कैरेक्टर्स हैं। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग।
आपको पता है इसमें तीन कैरेक्टर हैं, हंटर, पीजन्स एंड रैट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिखा है read out the story to your younger siblings with proper voice, है ना, मॉड्यूलेशन एक्सप्रेशन। अब आपको क्या करना है, जो आपके यंगर सिबलिंग्स हैं, है ना, जो आपके भाई बहन हैं, उनके साथ आपको क्या करना है, इस स्टोरी को पढ़ना है प्रॉपर वॉइस में, साफ़ सुथरी आवाज़ में, है ना, उसमें कहाँ रुकना है, क्या एक्सप्रेशन है, उसके साथ आपको पढ़ना है, ठीक है, अंडर द पेरेंटल गाइडेंस। और इसके बाद आपको क्या करना है, मतलब ऐसे नहीं है कि आप खुद से खड़े हो जाएंगे पढ़ने के लिए, आपको कैसे पता चलेगा आपने सही पढ़ा है या गलत, है ना। तो उसके लिए आप अपने पेरेंट्स को सामने बैठा लेंगे, फिर वो आपको बताएंगे कि हाँ आपने सही पढ़ा है या नहीं। ओके, तो इसमें तो कुछ भी नहीं करना है आपको, मतलब लिखने वाला कोई काम नहीं है, तो इसमें मैं तो कुछ नहीं लिखवाऊंगी। आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है fill in the blanks by choosing the right option. अब आपको राइट ऑप्शन से इसे चूज करके लिखना है। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है the pigeon were flying to for food, तो क्या आ जाएगा, फाइंड, है ना, यानी पिजन उड़ रहे थे किस लिए, खाने को खोजने के लिए। तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया, find, F I N D, find, simple, ठीक। आगे लिखा ऑल द पिजन ट्राई, तो क्या आ जाएगा, टुगेदर, सबने मिलकर एक साथ कोशिश की, है ना। नेक्स्ट लिखा है the trap was laid by, वो जाल किसके द्वारा बिछाया गया था, हंटर, शिकारी के द्वारा, ठीक है। आगे लिखा है द हंटर फील्ड, तो हंटर क्या फील कर रहा था, सैड, उदास हो गया था, वो एक्साइटेड कैसे होता भाई, उसके तो प-, पकड़े गए कबूतर सब उड़ गए, है ना। तो इसका भी सैड हो जाएगा, यहाँ टुगेदर हो जाएगा या फाइंड हो जाएगा, क्लियर है। आगे चलते हैं, all the rats started to क्या आ जाएगा, कट द ट्रैप, है ना, सारे रैट्स ने उस ट्रैप को क्या कर दिया, काटना शुरू कर दिया, क्लियर है। आगे चलते हैं, यहाँ लिखा है write two leadership qualities displayed by the leader pigeon, है ना, of the story in the graphic organise. अब देखिए ये जो आपने स्टोरी पढ़ी, इसमें एक आपका पीजन था, है ना, पीजन का हैट था, तो उसकी आपको दो लीडरशिप क्वालिटीज़ बतानी, क्योंकि देखिए जो लीडर होता है उसके अंदर अपनी क्वालिटीज़ होती है, क्या वो ग्रुप वर्क कर सकता है, वो कोऑपरेटिव होता है, है ना, वो अच्छा इंस्ट्रक्शन दे सकता है, इंस्ट्रक्टर बहुत अच्छा होता है, है ना। तो आपको यहाँ पे जो पीजन है उसकी दो क्वालिटी बतानी है, ठीक है। तो चलिए पीजन की क्या दो लीडरशिप क्वालिटी थी बताते हैं। देखिए यहाँ उसकी जो पीजन है, लीडर पीजन है, उसकी दो क्वालिटी आपको नज़र आती है। नंबर वन कि वो मोटिवेट करता है सबको कि आप लोग होपलेस मत हो, है ना, और दूसरी चीज़ वो आपस में एक दूसरे को कनेक्ट करता है, है ना, जॉइंट वर्क करने को कहता है कि हम सबको क्या करना चाहिए, जॉइंट वर्क करना चाहिए, है ना, कोऑपरेटिव है वो, ठीक है, और अच्छा इंस्ट्रक्टर भी है, उस वो अब जो उसने इंस्ट्रक्ट किया वो सबने मान लिया, है ना। तो इस तरह से आप लोग इसे लिख सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ लिखा है a leader is one whose lead और गिव्स अ डायरेक्शन, यानी कि कहते हैं लीडर उसको कहा जाता है जो सबको लीड करे, सबकी अगुवाई करे या सबको डायरेक्ट करे कि भाई आपको ये करना है, आपको ये करना है, ठीक है। The leader pigeon did just that, और लीडर पीजन ने भी ऐसे ही करा। What did the leader pigeon ask the other pigeon to do. अच्छा, अब आप बताइए ज़रा लीडर पीजन ने बाकी पीजन को करने के लिए क्या कहा। Write your answer in not more than two lines. अब आपको अपना आंसर जो लिखना है केवल दो लाइनों में लिखना है, ठीक है। चलिए तो अब इसका आंसर देखते हैं और उसके बाद वीडियो को फिनिश करते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि उसने क्या कहा, he said that if all of them made a joint effort they would be able to fly away with the trap, है ना। यानी उसने कहा था कि अगर हम सब लोग मिलकर एक जॉइंट एफर्ट लगाते हैं तो हम लोग उड़ने ट्रैप के साथ, यानी जो जाल है उसके साथ उड़ने में क्या हो जाएंगे, संभव हो जाएंगे, साकार हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, लीडरशिप क्वालिटी है। कर लेंगे। चलिए तो आज की वीडियो को हम यही खत्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.